हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर November मंथ में आपकी लव लाइफ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप November मंथ की एनर्जीज को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी November मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए वर्गोस, आप लोगों के लिए देखें कि November 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली November मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं ten of wands reverse and heart. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से कहीं मन ही मन हो सकता है आप अपने Partner के लिए बहुत एक लव, केयर, प्यार, मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, बहुत एक पैशनेट एनर्जीज हैं और सरफेस लेवल के लिए एक प्रेशर, एक टेंशन आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए टेंशन प्रेशर के साथ आ जाती है, लेकिन ये कार्ड ज़्यादा you know एक प्रेशर की बात करता है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपका प्रेशर दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कैसे you know जो भी चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं या फिर एक बर्डन क्रिएट कर रही हैं उनको आप कम करें, उस पर आप फोकस कर रहे हैं। तो फिर से कहूँगी यहाँ पर ये कार्ड रिवर्स है। कुछ के लिए हो सकता है आप ओवर प्रेशराइज हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कैसे इस प्रेशर को कम करें उस पर फोकस कर रहे हैं। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी कॉफिन एंड डेथ रिवर्स के कार्ड्स कहते हैं कि किसी चीज़ को आप एंड करना चाहते हैं, नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाहते हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है जो भी इश्यूज हैं, मसले हैं, या फिर जैसे मैंने अभी बताया कि कोई चीज़ आपको प्रेशराइज कर रही है उसको आप ख़त्म करके अपने Partner के साथ एक फ्रेश तरीके से चीज़ों को शुरू करना चाहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि ये Relationship को ख़त्म करना चाहते हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप ख़त्म कर रहे हैं, बट एक थॉट आपके मन में आ सकता है कि भाई कोई फ़ायदा नहीं है, आगे चल के चीज़ें ठीक तो होंगी नहीं, तो अभी ही एंड कर दें तो बेहतर है। क्योंकि देखिए फिर से मैं कहूँगी कार्ड्स एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं और यहाँ पर आप ऐसी एनर्जीज़ में हो सकते हैं या फिर लिटरली आप ऐसा कर रहे हैं।
और डेथ का कार्ड रिवर्स है, तो कहीं एंडिंग अगेन मैं कहूँगी करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल हो रहा है, आप ओवर अटैच हो रहे हैं किसी भी चीज़ से। कभी-कभी देखिए कोई बात होती है जिसको हम लेट गो नहीं कर पा रहे होते हैं, हमें बड़ी बुरी लग रही होती है, तो you know हम उस बात से अटैच हो रहे हैं, हम उस बात को अगर नहीं अगेन मैं कहूँगी लेट गो कर पा रहे हैं। इसी तरीके से you know या तो आप अपने Partner के लिए बहुत एक अटैचमेंट महसूस कर रहे हैं, या कोई भी चीज़ हो सकती है, आप ओवर थोड़ा सा क्लिंग कर रहे हैं, ओवर थोड़ा सा you know attach हो रहे हैं, लेट गो करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। एंड एंड नवंबर के लिए यहाँ पे सन का कार्ड कहता है कि आपको बहुत एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है, एक डायरेक्शन मिलती हुई दिख रही है, क्योंकि देखिए मिड नवंबर तक बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। हो सकता है आप थोड़ा सा परेशान भी हो रहे हैं, थोड़ा सा कुछ चीज़ें आपको बॉदर भी कर रही हैं और over love, over you know प्यार आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन कहीं एंड नवंबर में फिर से कहूँगी एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि Relationship ख़त्म हो गया या फिर Relationship बहुत अच्छा चल रहा है, बट जैसे होता है ना कभी-कभी हम बड़ा डायरेक्शनलेस फील करते हैं, हमें समझ में नहीं आता हम क्या डिसीजन लें, क्या चॉइस लें, तो कहीं उन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड बहुत पॉजिटिव फील करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि बहुत अच्छी तरीके से चीज़ें आपके Relationship में चल रही हैं, या फिर by the end of November चीज़ें ठीक हो रही हैं और एक खुशी, एक हैप्पीनेस मन ही मन आप महसूस कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि एक्सटर्नल फ्रंट में जो भी हो रहा हो, आप you know मन से बहुत पॉजिटिव फील कर रहे हैं, बहुत क्लैरिटी आपको आ रही है। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज भी सरफेस लेवल के लिए चैरियट रिवर्स का कार्ड कहता है कि चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। मैंने ऐसे आगे बढ़ना चाह रहे हैं मतलब प्रोग्रेस चाह रहे हैं, ग्रोथ चाह रहे हैं, मूवमेंट चाह रहे हैं, लेकिन किसी भी रीज़न की वजह से आप you know आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं या फिर नहीं बढ़ रहे हैं। अब देखिए ये आगे बढ़ना भी सब वर्गोस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है अगेन जैसे मैंने अभी बताया कि कुछ चीज़ें आपको बॉदर करें, आपको लग रहा है भाई छोड़ो ना, छोटी-छोटी सी चीज़ों के क्या दिल पे लगाना, थोड़ा सा दिल बड़ा रखो, थोड़ा सा अपना you know broader picture देखो, बिगर पिक्चर देखो सॉरी, और उस हिसाब से चीज़ों को डील करो और आगे बढ़ो, Relationship में मतलब आगे बढ़ो। कुछ के लिए हो सकता है कि जैसे कि अभी मैंने बताया कि ये भी एक सिनेरियो रह सकता है, इस Relationship को एंड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं तो उस सिनेरियो में you know आगे बढ़ना आपके लिए मुश्किल हो रहा है। अगेन देखिए कोई मूवमेंट है, कोई शिफ्ट आप चाह रहे हैं लेकिन वो हो नहीं पा रही है। अब यहाँ पर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, उसी से रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं, क्योंकि चैरियट का कार्ड कॉन्फिडेंस की भी बात करता है, तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि मन ही मन या फिर डीपर लेवल पे आप चीज़ों को लेकर बहुत श्योर तो हो रहे हैं। मैंने ऐसे चीज़ों को लेकर बहुत श्योर हो रहे हैं मतलब जो भी आपने डिसाइड किया, जो भी आप चाह रहे हैं उसके लिए बहुत श्योर हो रहे हैं, लेकिन उतना एक कॉन्फिडेंस आगे बढ़ने का नहीं आ रहा है उसी डायरेक्शन में। ये डायरेक्शन कोई भी हो सकती है। एंड अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। अब अगर इस कार्ड को आप देख पा रहे हैं, इसमें दो फिगर्स हैं, एक है जो ले रही हैं और रिसीविंग एंड पे हैं, दूसरे हैं जो दे रहे हैं। फिर से ये जनरल रीडिंग है तो सब वर्गोस के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि आपके Partner को ऐसा लग रहा है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ऐसा हो रहा है, लेकिन you know again कुछ वर्गोस के Partner को ऐसा लग सकता है कि भाई वो बहुत इस Relationship के लिए गिविंग रहे हैं, वो बहुत दे रहे हैं एंड उनको उतना आपसे मिल नहीं रहा है। अगेन मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा हो रहा है, लेकिन आपके Partner की एक्सपेक्टेशंस आपसे बहुत ज़्यादा हो रही हैं फॉर वॉट एवर रीज़न. या तो वो बहुत दे रहे हैं या फिर वो बहुत डिमांडिंग हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनको लग रहा है कि भाई ये भी आपको करना चाहिए, ऐसे भी आपको करना चाहिए। तो अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है। एंड काफ़ी एक इमेच्योर एनर्जीज उनकी मिड नवंबर में या नवंबर मंथ में रहती हुई दिख रही हैं। यहाँ पर page of pentacles reverse and child के कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करते हैं। और कहीं देखिए कुछ चीज़ें खराब हो रही हैं या मैं कहूँगी छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं जस्ट because कि आपके Partner मैच्योरिटी से चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं। हो सकता है कि अपने करियर को लेकर थोड़े से फिक्सेटेड रिजिड हो रहे हैं या फिर मनी पैसा उनके लिए थोड़ा सा अहम रह रहा है और इन्हीं सब चीज़ों को लेकर बहुत पर्टिकुलर हो रहे हैं। और you know थोड़े से ज़िद्दी भी वो मिड नवंबर में रह सकते हैं। एंड देखिए ओवरऑल के लिए अगर मैं देखूं तो यहाँ पे हाउस का कार्ड डेफिनेटली कहता है कि मन ही मन वो आपके साथ सेटल डाउन होना चाहते हैं, आपके साथ शादी करना चाहते हैं, आपके साथ या फिर इस Relationship में एक स्टेबिलिटी चाहते हैं, सिक्योरिटी चाहते हैं, क्योंकि हाउस का कार्ड कहीं you know comfort security की बात करता है। या फिर मैं ये भी कह सकती हूँ कि बहुत एक कंफर्ट वो आपके साथ महसूस करते हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है या तो बहुत लॉजिकली चीज़ों को सोचते हैं, बहुत ज़्यादा माइंड से चलते हैं, या फिर कोई फीमेल है, क्योंकि क्वीन भी फीमेल की बात करता है और यहाँ पे वुमेन का भी कार्ड है, तो दोनों ही कार्ड्स you know किसी फीमेल को रिप्रेजेंट करते हैं। कोई फीमेल है जो उनको बहुत इन्फ्लुएंस कर रही हैं, बहुत ज़्यादा you know उनकी बातें उनको असर कर रही हैं आपके Partner को, या फिर बहुत वो इंटरफेयर कर रही हैं, बहुत इन्वॉल्व हो रही हैं और you know इसकी वजह से इश्यूज रह सकते हैं। या तो अगेन मैं कहूँगी वो लॉजिकली सोच रहे हैं या फिर कोई फीमेल है उनकी लाइफ में, लेकिन कहीं मन ही मन के लिए अगेन वो बहुत कंफर्टेबल आपके साथ महसूस करते हैं और कहीं स्टेबिलिटी सिक्योरिटी चाहते हैं, फैमिली स्टार्ट करना चाहते हैं इन द लॉन्ग रन। और अब देखते हैं कि नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए नवंबर मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है स्टोक, और स्टोक का कार्ड कहीं पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है, इनफैक्ट पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड की बात करता है। एंड कहीं आप दोनों या तो ये चेंजेस, पॉजिटिव चेंजेस चाह रहे हैं इस Relationship में, या फिर कुछ पॉजिटिव चेंजेस हो रहे हैं और इन्हीं को ही कहीं बैलेंस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करते हुए दिख रहे हैं। चीज़ें थोड़ी सी अप एंड डाउन होती हुई दिख रही हैं, या फिर मैं कहूँगी सरफेस लेवल के लिए एक स्टेबिलिटी नहीं आ रही है, लेकिन मन ही मन यू नो इंटेंशन थॉट आप दोनों का ही ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। और फिर से कहूँगी कि सरफेस लेवल के लिए कभी आप दोनों के बीच में बहुत अच्छा कनेक्शन रह सकता है नवंबर स्टार्टिंग में या नवंबर मंथ में, और कभी-कभी ऐसे लग सकता है कि पता नहीं you know आप श्योर भी हैं इस Relationship के लिए या फिर नहीं, और ये आपके Partner की भी एनर्जीज हो सकती हैं। ये एक सिनेरियो है। कुछ के लिए हो सकता है कभी-कभी बहुत ज़्यादा आप लोग मिल रहे हैं, कभी-कभी नहीं मिल रहे हैं। तो अगेन देखिए up and down, in and out वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कोई डिसीजन, कोई चॉइस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। और कहीं मिड नवंबर के लिए यहाँ पे येस का कार्ड कहता है, जो भी आपकी एनर्जीज हो, जो भी आपके Partner की एनर्जीज हो, जो भी नवंबर मंथ में हो रहा हो, मन ही मन बहुत श्योर you know इस Relationship को लेकर या फिर जो भी आपका थॉट प्रोसेस है उसको लेकर होते हुए दिख रहे हैं। जैसे कि हमने देखा कि एंड नवंबर में कहीं आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, उसके रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन डीपर लेवल के लिए सन का कार्ड भी बहुत एक श्योरिटी की बात करता है, बहुत एक you know जैसे बोलते हैं ना कि मन बना लिया, एक पक्का वाला डिसीजन लेने की बात करता है। और कहीं नवंबर मंथ के कार्ड्स भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करते हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज हैं, कुछ मसले हैं, थोड़ा सा रिस्ट्रिक्टेड यानी कि बंधा हुआ आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं और कैसे इसमें से बाहर निकालें खुद को, उस पर फोकस रह रहा है। सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सब Virgos के लिए डिफर करेंगे। एंड देखिए एंड नवंबर के लिए यहाँ पे की का कार्ड कहता है आप दोनों ही अगेन मैं कहूँगी कि मन ही मन बहुत श्योर होते हुए दिख रहे हैं, कैसे चीज़ों को सॉल्व करें, कैसे चीज़ों को रिजॉल्व करें, उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक का कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है, थोड़े से इमेच्योर तरीके से बिहेव कर सकते हैं। फिर से आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन आपके Partner की ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि आपके Partner के लिए child and page of pentacles के कार्ड्स थे।
तो यहाँ पर मैं आपको यही बोलूँगी कि सरफेस लेवल पे छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं, लेकिन अगर हम डीपर लेवल के लिए देखें, आपका you know एक अगेन डीप कनेक्शन को देखें तो कहीं चीज़ें बेहतर हैं। एक चाह है, एक डिज़ायर है चीज़ों को ठीक करने की, रिजॉल्व करने की। और जब तक देखिए इंटेंशन पॉजिटिव हो और उस डायरेक्शन में हम श्योर हों, क्लैरिटी हो, तो बाकी चीज़ें भी ठीक हो जाती हैं। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज नवंबर मंथ में हैं। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी, आपको आपके सवालों का जवाब मिला, तो ज़रूर इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।